C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा नंबर एक, सबक एक, बारिश और पराठे। नीले आसमान पर आज काले बादल आ गए हैं। लगता है बारिश होगी। परवेज ताया ने कहा। सना ने बोतल मेज पर रख दी। पलकें उठाकर आसमान की तरफ़ देखा और बोली,
जी ताया, मैं अम्मी से कहती हूँ आलू के पराठे बना लें, मज़ा आएगा।
इस सफ़ा पर एक तस्वीर है, जिसमें इस घर के सामने दो बच्चे एक आदमी के साथ खड़े हैं। एक आदमी घर के तरफ़ आ रहा है, जिसके हाथ में एक टोकरी है, जिसमें कुछ फल वगैरह हैं और एक हाथ में तरबूज है। हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। सफ़ा नंबर दो।
टमाटर की चटनी और आम का अचार भी।
सोबिया बोली।
पिछली बारिश में हमने कागज़ की नाव बनाई थी ना?
सना ने कहा।
हाँ, टब में पानी भरकर वो नाव चलाई भी थी।
सोबिया ने आँखें मटकाते हुए जवाब दिया, लो, तुम्हारे अब्बू भी आ गए हैं, अब और मज़ा आएगा। ताया ने अब्बू की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, अब्बू के हाथ में तरबूज, पपीता और टमाटर थे। इतने में हल्की हल्की बूंदें पड़ने लगीं। जरा सी देर में मौसम खुशगवार हो गया। सब बाहर निकल आए। मौसम की पहली बारिश के सबने खूब मज़े लिए। इस सफ़ा पर दो तस्वीरें हैं। पहली तस्वीर में एक तश्तरी में आलू के पराठे हैं। बगल में एक आलू भी रखा है। दूसरी तस्वीर में काले बादल हैं और बारिश हो रही है। सफ़ा नंबर तीन। असातिज़ा के लिए हिदायात।
इस कहानी की मदद से हमें बच्चों को नौ हुरूफ सिखाने हैं। अलिफ, बे, पे, ते, टे, से, नून, ये, बड़ी ये।
आप बच्चों से सवाल करें कि इस कहानी को सुनकर ऐसे अल्फाज बताएँ जिनके शुरू में बे की आवाज़ है। बच्चे बारिश, बोतल, बादल वगैरह के नाम बताएँगे।
उनके बताए हुए नामों की रोशनी में उस्ताद तख्ता स्याह पर बे लिखकर बताएँ कि ये तीनों चीज़ें उर्दू के हर्फ बे से शुरू हुई हैं।
इसी तरह बाकी आठ हुरूफ से शुरू होने वाली चीज़ों के भी नाम पूछकर सभी हुरूफ से बच्चों को मुतारिफ कराएँ।
फिर इन हुरूफ की ज़ैली यानी कि टूटी शक्लें बताएँ, जैसे बे ग्रुप की ज़ैली शक्लें हैं बे, पे, ते, टे, से।
यहाँ ये भी बताने की ज़रूरत है कि नून, ये, बड़ी ये की ज़ैली शक्लें बे ग्रुप की ज़ैली शक्लों की तरह ही होती हैं, जैसे नून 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 और ये ये ये। फिर इन हुरूफ को जोड़कर बनाए जाने वाले आसान अल्फाज तख्ते स्याह पर लिखें, जैसे बे जोड़ अलिफ बराबर बा, नून जोड़ अलिफ बराबर ना। बा से बाबा और ना से नाना बनाना सिखाएँ।
बच्चों को बताया जाए कि उर्दू में नुक्तों की बड़ी अहमियत है। नुक्ता एक डॉट होता है। कई हुरूफ ऐसे हैं जिनकी शक्ल एक जैसी है। इनमें नुक्तों की तादाद या उनके लगाए जाने की जगह की वजह से नए हुरूफ बन जाते हैं।
बच्चों से पहले आसान, यानी दो हरफी, स हरफी लफ्ज़ों के लिखने की इब्तिदा कराई जाए। उन्हें ये भी बताया जाए कि उर्दू में लफ्ज़ लिखते हुए आखिरी हर्फ की पूरी शक्ल लिखी जाती है, जैसे बात, टाट और टब में।
उन्हें बताएँ कि अलिफ की आवाज़ अलिफ की होती है। उसे बे, पे या नून के साथ मिलाने से बा, पा और ना की आवाज़ें बन जाती हैं।
बच्चों को बताया जाए कि छोटी ये की आवाज़ ई की होती है, उसे बे, पे या नून के साथ मिलाने से यह बी, पी और नी की आवाज़ें बन जाती हैं।
इसी तरह बड़ी ये की दो आवाज़ें हैं, ये और आई। इन्हें बे, पे या नून के साथ मिलाने से बिल तरतीब बे, पे, ने और बई, पई और नई की आवाज़ें बन जाती हैं। मसलन पीटर, सेब और पैर, गैर।
सफ़ा नंबर चार, मश्क। एक, हुरूफ को मिलवाइए।
अलिफ, बे बराबर अब, ते, बे बराबर तब, बे अलिफ बराबर बा, ते अलिफ बे बराबर ताब, नून अलिफ बराबर ना, ते अलिफ बराबर ता।
ते अलिफ ये अलिफ बराबर ताया। पे अलिफ ये अलिफ बराबर पाया। टे अलिफ टे अलिफ बराबर टाटा। पे अलिफ पे अलिफ बराबर पा पा। ते अलिफ पे बराबर ताप। बे अलिफ ते बराबर बात। टे अलिफ टे बराबर टाट।
इस सफ़ा पर कुछ तस्वीरें हैं। एक तस्वीर कलम की है। एक तस्वीर में एक बच्ची पतंग उड़ा रही है, जबकि एक बच्चे के हाथ में पतंग है। सफ़ा नंबर पाँच। ई, बी, पी, टी टी, नी। अलिफ, ई बराबर ई। बे, ई बराबर बी। पे, ई बराबर पी। ते, ई बराबर ती। टे, ई बराबर टी। नून, ई बराबर नी। नून, अलिफ, नून, ई बराबर नानी। पे, ई नून, ई बराबर पानी। ए, बे, पे, ते, टे, ने। अलिफ बड़ी ये बराबर ए। बे बड़ी ये बराबर बे। पे बड़ी ये बराबर पे। ते बड़ी ये बराबर ते। टे बड़ी ये बराबर टे। नून बड़ी ये बराबर ने। सफ़ा नंबर छ। पे अलिफ नू बड़ी ये बराबर पाने। नून अलिफ टे बड़ी ये बराबर नाटे।
दो, हुरूफ को मिलाकर लफ्ज़ बनवाइए। पे अलिफ नून बराबर खाली जगह। बे अलिफ ते बराबर खाली जगह।
नून, अलिफ नून, अलिफ बराबर खाली जगह। बे, अलिफ बे, अलिफ बराबर खाली जगह।
तीन, दिए गए लफ्जों के हुरूफ अलग-अलग लिखवाइए। टब बराबर खाली जगह, पाट बराबर खाली जगह, टाटा बराबर खाली जगह, पानी बराबर खाली जगह, साबित बराबर खाली जगह। सफ़ा नंबर सात।
चार, नीचे दी हुई तस्वीरों का पहला हर्फ लिखवाइए। तरबूज खाली जगह। पपीता खाली जगह। टमाटर खाली जगह। पाँच, बच्चों से नाव की तस्वीर बनवाकर उसमें रंग भरवाइए। छः, बच्चों से कागज़ की नाव बनवाइए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.